दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Amazon पे पैकेजिंग मटेरियल के बारे में कौन कौन से पैकेजिंग मटेरियल की बेसिकली सेलर्स को रिक्वायरमेंट होती है और पैकेजिंग मटेरियल जो है वो हम कैसे सोर्स कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन तो ये रहता है काफ़ी बार सेलर्स का कि भाई पैकेजिंग मटेरियल Amazon प्रोवाइड करवाएगी या फिर सेलर्स को जो है वो परचेज करना पड़ेगा। तो देखिए, पैकेजिंग मटेरियल जो है वो यहाँ पे सेलर्स को परचेज करना पड़ता है। Amazon की वेबसाइट से जो है वो सेलर परचेज कर सकते हैं या फिर थर्ड पार्टी कोई भी वेंडर जो Amazon का पैकेजिंग मटेरियल प्रोवाइड करवा रहा है ऑथोराइज्ड, वहाँ से जो है वो परचेज कर सकते हैं। पैकेजिंग मटेरियल में क्या क्या पैकेजिंग मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है उसके बारे में हम अभी जो है वो डिस्कस करेंगे। दूसरी चीज़ यहाँ पे पैकेजिंग मटेरियल की जो भी कॉस्टिंग रहती है वो सेलर्स की रहती है, सेलर्स को जो है वो उसका खर्चा देना पड़ता है या फिर सेलर्स के ऊपर उसकी कॉस्टिंग जो है जितनी भी पैकेजिंग मटेरियल की आती है। अगर हम ईजी शिप या सेल्फ शिप में जो है वो ऑर्डर भेज रहे हैं, मतलब मर्चेंट फुलफिल में अगर हम काम कर रहे हैं, Amazon एफ में काम कर रहे हैं तो वहाँ पे एफ से जो है वो प्रोडक्ट शिप होंगे, Amazon के वेयरहाउस से शिप होंगे, तो वहाँ पे भी पैकेजिंग की कॉस्ट जो है वो Amazon सेलर से चार्ज करता है। तो बेसिकली पैकेजिंग कॉस्ट जो है वो सेलर से ही चार्ज होती है। तो अब बात करते हैं कि कौन से कौन से पैकेजिंग मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें ना पैकेजिंग मटेरियल की, तो यहाँ पे जो सबसे पहले पैकेजिंग मटेरियल आता है वो आता है टेम्पर प्रूफ कुरियर बैग। आपने देखा होगा प्लास्टिक की जो है वो कुरियर बैग रहती है। अगर आपने कभी ऑनलाइन ऑर्डर मंगवाए होंगे तो वो जो है वो नॉर्मल प्लास्टिक के कुरियर बैग में ऑर्डर जो है वो आते हैं। जिस भी मार्केट प्लेस से हम मंगवाते हैं उसकी ब्रांडिंग अलग अलग रहती है। जैसे Amazon पे Amazon की ब्रांडिंग रहेगी, फ्लिपकार्ट पे फ्लिपकार्ट की ब्रांडिंग रहेगी, मिंत्रा से मंगाते हैं तो उनकी जो है वो ब्रांडिंग वहाँ पे रहती है। तो टेम्पर प्रूफ कुरियर बैग जो है वो हम यूज कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट्स को पैक करने के लिए। मोस्टली उन टाइप के प्रोडक्ट्स में ज़्यादातर यूज में होता है जहाँ पे प्रोडक्ट जो है वो फ्रेजाइल नहीं होते, मतलब ऐसे नहीं होते जो टूटने वाले हो, क्योंकि अगर टूटने वाले होते हैं तो उन्हें एक्स्ट्रा फिर पैकेजिंग की जरूरत पड़ती है, क्योंकि ट्रांजिट में हैंडलिंग में जो है वो प्रोडक्ट टूट सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए नॉर्मल कोई प्रोडक्ट है, जैसे क्लोथिंग से रिलेटेड प्रोडक्ट है या फिर कोई ऐसे प्रोडक्ट है जो ट्रांजिट में टूटने का जिनको रिस्क नहीं है, उनको जो है वो नॉर्मल हम पॉलीबैग में शिप कर सकते हैं। अगर हम वेबसाइट पे Amazon की वेबसाइट पे जाके अगर सर्च करेंगे अमेज़न पैकेजिंग मटेरियल लिख के, तो यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे टेम्पर प्रूफ बैग आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए सिक्योरमेंट करके एक है, तो ये देखिए ये अलग अलग साइजेस में टेम्पर प्रूफ बैग्स हैं यहाँ पे, और यहाँ पे नंबर ऑफ आइटम्स हम जितने भी परचेज करना चाहिए। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे अगर हम हज़ार परचेज करते हैं तो यहाँ पे सोलह सौ नब्बे रुपये में जो है वो ये पर्टिकुलर साइज छः बाई आठ की टेम्पर प्रूफ बैग मिल रही है हमको एक हज़ार पीसेस, मतलब वन पॉइंट सिक्स रुपीज़ जो है वो पर सिंगल पीस इसका लगभग पड़ रहा है, ठीक है। उसके बाद में ये विदाउट पीओडी जैकेट है। पीओडी जैकेट बेसिकली क्या होता है कि बैग के ऊपर ही एक अलग से छोटी पॉकेट टाइप में रहती है, जिसमें हम पीओडी जैसे मान लीजिए इनवॉइस अगर डालना चाहे तो वो डाल सकते हैं, कोई पीओडी या कोई भी एडिशनल डॉक्यूमेंट जो हम प्रोडक्ट के साथ में या फिर कुरियर के साथ में अगर डालना चाहें, अगर कोई रिक्वायरमेंट है तो वो हम जो है वो पीओडी बैग में डाल सकते हैं। इसमें जो है वो पीओडी बैग नहीं है, अगर हम पीओडी बैग के साथ में लेना चाहें तो हम अलग से परचेज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन जो है वो हमें मिल जाते हैं विद पीओडी बैग के। ये रही जैसे प्लास्टिक पीओडी पैकेजिंग, तो इसमें जो है वो हमें पीओडी बैग भी मिल जाता है। देखिए इस टाइप से रहता है ये। यहाँ पे देखिए इसमें कोई भी एक्स्ट्रा अगर पीओडी या फिर कुछ भी एक्स्ट्रा डालना चाहिए, जैसे इनवॉइस हो गया या कुछ कुरियर्स में अगर हम बेचते हैं तो वहाँ पे हमें जो वो ट्रैकिंग डिटेल्स की इन्फॉर्मेशन जो उसमें डालनी पड़ती है, तो वो हम जो इसमें डाल सकते हैं। तो ये हो गया सबसे पहला पैकेजिंग मटेरियल जिसकी हमें रिक्वायरमेंट होती है अगर हम अमेज़न पे सेल करते हैं तो, डिपेंडिंग अपॉन कि हमारा जो प्रोडक्ट है कैसा है। नेक्स्ट बात करें तो पैकेजिंग टेप आती है, तो अमेज़न की टेप भी अगर हम देखें तो अमेज़न की वेबसाइट पे अवेलेबल है। ये देखिए अमेज़न की टेप है, BOPP टेप इसको बोलते हैं। तो ये क्या है, अगर हम करगेटेड बॉक्स में अपने प्रोडक्ट्स भेज रहे हैं या फिर पैकेजिंग हमारी स्टेप टाइप की है जिसमें हमें टेप लगाने की जरूरत है, तो हम जो वो टेप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में अगर बात करें तो करगेटेड बॉक्स रहते हैं, नॉर्मल बॉक्स जिसको बोलते हैं, तो करगेटेड बॉक्स फॉर पैकेजिंग अगर हम लिख के सर्च करेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शन जो हमें मिल जाएंगे। अब देखिए अमेज़न से भी परचेज कर सकते हैं अपने, अगर आप आपके नियर बाई कोई वेंडर्स है आपके एरिया में, जैसे आप दिल्ली, मुंबई, अहमदाबाद, बेंगलुरु जिस भी सिटी से बिलोंग करते हैं, तो वहाँ पे अगर आपके कोई नियर बाई वेंडर या मैन्युफैक्चरर है जो ये चीज़ें मैन्युफैक्चरिंग करते हैं या बनाते हैं, तो आप उनसे भी परचेज कर सकते हैं। इंडिया मार्ट पे जो है वो आपको वेंडर्स मिल जाएंगे, वहाँ से आप जो है वो परचेज कर सकते हैं। बाकी अमेज़न से भी परचेज कर सकते हैं क्योंकि प्राइस ऑलमोस्ट सेम ही रहता है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे डिफरेंट साइजेस के करगेटेड बॉक्स है, मोस्टली उन प्रोडक्ट्स के काम में आते हैं जैसे मान लीजिए जिन पे डैमेज होने का रिस्क ज़्यादा रहता है, तो उनको अगर हम बॉक्स में शिप करें तो बेटर यहाँ पे रहेगा। बॉक्स भी जो है वो अलग अलग साइजेस में अवेलेबल है, जैसे कि ये दस बारह आठ का बॉक्स हो गया, उस हिसाब से जो है वो बॉक्सेस यहाँ पे रहते हैं, तो हम बॉक्स जो है वो परचेस कर सकते हैं। बॉक्स के ऊपर अगर हम अमेज़न की टेप लगा के ब्रांडिंग करना चाहे शिपिंग के टाइम तो वो भी कर सकते हैं। उसके बाद में कैरेगेटेड या फिर पेपर रोल्स भी रहते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना तो इस टाइप के रोल्स आते हैं। ये रोल्स बेसिकली क्या काम में आते हैं कि जैसे मान लीजिए मैं कोई प्रोडक्ट शिप कर रहा हूँ बॉक्स के अंदर, तो बॉक्स मैंने लिया, उसके अंदर जब मैंने प्रोडक्ट डाला तो साइड में कई बार स्पेस रहता है। स्पेस की वजह से क्या प्रोडक्ट पूरे रास्ते मतलब पूरे ट्रांजिट में जो है वो हिलता डुलता जाएगा, जिससे हो सकता है कि प्रोडक्ट की आउटर पैकेजिंग मतलब जो प्राइमरी पैकेजिंग है वो डैमेज हो जाए या फिर प्रोडक्ट जो वो डैमेज हो जाए। तो प्रोडक्ट मूव ना करे बॉक्स के अंदर कहीं भी और प्रोडक्ट जो है वो एकदम अच्छे से पैक हो जाए, उसके लिए जो है वो इस टाइप के कैरगेटेड रोल जो है वो लोग यूज़ करते हैं या पेपर रोल जो है वो भी यूज़ करते हैं। और भी इसके अलग से यूजेज होते हैं, जैसे मान लीजिए कोई इस टाइप के प्रोडक्ट है जिनको इसमें हम डायरेक्टली रैप करके टेप लगा के भी जो है वो शिप कर सकते हैं। तो डिपेंडिंग अपॉन कि अपना प्रोडक्ट जो है वो किस टाइप का है, हम ये पैकेजिंग मटेरियल भी यूज़ में ले सकते हैं। उसके बाद में रहता है shipping label. Shipping label basically क्या है कि अगर हम थर्मल प्रिंटर यूज़ कर रहे हैं तो हमें थर्मल प्रिंटर के अलग से शिपिंग लेबल रहते हैं, वो यूज़ करने होते हैं। और अगर हम normal laser jet printer use कर रहे हैं तो उनके शिपिंग लेबल जो है वो अलग रहते हैं, वो हमें परचेज करने होते हैं। तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे ना शिपिंग लेबल अगर अमेज़न पे, तो यहाँ पे ये जो आप शिपिंग लेबल देख रहे हैं यहाँ पे ये वाले थर्मल प्रिंटर के शिपिंग लेबल है। थर्मल प्रिंटर के मतलब ये शिपिंग लेबल पे ही बेसिकली इंक लगी रहती है। जब थर्मल प्रिंटर में हम इनको इंस्टॉल करते हैं तो थर्मल प्रिंटर से हीट के साथ में ये जो है वो प्रिंट होते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे ना thermal blank e commerce shipping label four by six का इसका जो वो स्टैंडर्ड साइज रहता है। इसमें भी साइज अलग अलग है, जैसे ये थ्री बाई फाइव का है, ये फोर बाई सिक्स का है। फोर बाई सिक्स नॉर्मली चलता है, ज़्यादातर स्टैंडर्ड साइज जो वो ये रहता है, ठीक है। उसके बाद में एक दूसरा अगर आप शिपिंग लेबल देखेंगे ना तो इस टाइप के शिपिंग लेबल रहते हैं, वो बेसिकली एडहेसिव टाइप के पेपर होते हैं, मतलब जो स्टिकर टाइप के जो पेपर होते हैं प्रिंटर में लग जाता है, ए फोर साइज के रहते हैं। उसमें अलग अलग टाइप की कटिंग्स आती है, जैसे ये चार कटिंग वाला है, कोई इसमें बारह कटिंग का आता है, अलग अलग हिसाब से रहते हैं, कोई सिंगल पेज आता है स्टिकर जैसे। तो ये नॉर्मली ए फोर साइज का एक स्टिकर इसको बोल सकते हैं जो अपने लेजर प्रिंटर में यूज़ करते हैं और उसमें जो है वो हम शिपिंग लेबल इसके ऊपर प्रिंट कर सकते हैं। तो डिपेंडिंग ऑन कि हमारा प्रिंटर कौन सा, उसके हिसाब से हम शिपिंग लेबल जो है वो ले सकते हैं। अगर हमारा थर्मल प्रिंटर है तो थर्मल प्रिंटर की हम शिपिंग लेबल यूज़ कर सकते हैं, और अगर हमारा नॉर्मल लेजर जेट प्रिंटर है तो इस टाइप के शिपिंग लेबल जो है वो हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे आता है बबल रैप। तो बबल रैप भी कई जगह पे काम में आता है पैकेजिंग के लिए।
नॉर्मली फ्रेजाइल प्रोडक्ट अगर हमारे रहते हैं, टूटने वाले प्रोडक्ट रहते हैं, तो वहाँ पे बबल रैप जो है वो पैकेजिंग के लिए यूज़ में आता है। इस तरीके की बबल रैप जो है वो आपने देखी होगी, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह पे ईजिली जो है वो अवेलेबल हो जाती है। तो ये भी जो है वो हम यूज़ कर सकते हैं अगर ज़रूरत पड़े, प्रोडक्ट जो है वो हमारा फ्रेजाइल है या टूटने जैसा है तो वहाँ पे हम जो वो यूज़ कर सकते हैं, वरना नॉर्मली करगेटेड पेपर होते हैं या पेपर रोल होते हैं वो लगा के भी जो है वो काम हो जाता है। तो ये कुछ पैकेजिंग मटेरियल है जिनकी सेलर्स को रिक्वायरमेंट रहती है जब वो अमेज़न पे सेल करते हैं। ये वेरी करता है प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट के भी, हमारे प्रोडक्ट किस टाइप के, जैसे मान लीजिए क्लोथिंग से रिलेटेड, गारमेंट से रिलेटेड प्रोडक्ट है तो वो नॉर्मली जो टेम्पर प्रूफ कोरियर बैग है उनमें शिप होते हैं, आपने देखा होगा मोस्टली। उसके बाद में अगर पैकेजिंग टेप की बात करें तो नॉर्मल टेप रहती है, अगर हम बॉक्स में शिप कर रहे हैं प्रोडक्ट तो हम पैकेजिंग टेप यूज़ कर सकते हैं। करगेटेड बॉक्स रहते हैं अगर हमारे थोड़े से फ्रेजाइल प्रोडक्ट है या फिर हम उनको अच्छे से शिप करना चाहते हैं, कस्टमर को एज इट इज़ कंडीशन में मिले, तो हम जो करगेटेड बॉक्स का यूज़ कर सकते हैं। करगेटेड पेपर रोल भी रहते हैं, शिपिंग लेबल की रिक्वायरमेंट यहाँ पे रहती है, डिपेंडिंग ऑन कि हमारा प्रिंटर कौन सा, उसके हिसाब से हम जो वो शिपिंग लेबल चूज़ कर सकते हैं। अब अगर बात करें परचेजिंग की तो इनिशियली लेवल पर हम अमेज़न से ही जो है वो परचेज कर सकते हैं, क्योंकि देखिए जब हम बिजनेस की शुरुआत करते हैं तो शुरू में हमें ज़्यादा नहीं चाहिए। जैसे मान लीजिए पचास अगर हमारे करगेटेड बॉक्स आ गए या सौ करगेटेड बॉक्स हमने जो है वो मंगवा लिए या फिर सौ हमने टेम्पर प्रूफ बैग मंगवा ली, तो इनिशियली लेवल पे इतना एनफ रहता है। जैसे जैसे ऑर्डर्स बढ़ते हैं उसके हिसाब से हम देख सकते हैं कि भी फिर हमको डायरेक्ट किसी वेंडर से परचेज करना है, अपने लोकल वेंडर से परचेज करना है, या फिर हम डायरेक्ट अमेज़न से भी अगर परचेज करना चाहे तो वहाँ से भी जो कर सकते हैं। लेकिन इनिशियली लेवल पे हमें जो जो पैकेजिंग मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है वो हमें अमेज़न की वेबसाइट पर जो है वो मिल जाता है। कॉस्ट जो है वो इसकी कंप्लीट सेलर को बेयर करनी पड़ती है, कॉस्ट जो है वो कंप्लीट इसके सेलर की आती है। तो ये पैकेजिंग मटेरियल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थी, उम्मीद करता हूँ आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। बाकी ई कॉमर्स से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।